हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब अच्छे होंगे और अपने एग्जाम के प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। मैं प्रियंका आप सबका आपके अपने YouTube channel let's start study में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसे कि आप सबको पता है कि हम यूपी टेट एग्जाम के लिए ईवीएस सेक्शन को डिस्कस कर रहे थे और यूपी टेट के लिए आपको ईवीएस के इन्हीं टॉपिक को पढ़ना है। ये आपका ईवीएस का सिलेबस है और आप जहाँ भी पढ़ रहे हो सबसे पहले सिलेबस लगा के रखिए, क्योंकि आपको जो पढ़ना है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है। हार्ड वर्क हार्ड वर्क करना है, लेकिन हार्ड वर्क से इम्पोर्टेंट होता है स्मार्ट वर्क। हमें हार्ड वर्क को स्मार्ट तरीके से करना है। अगर हार्ड वर्क को आप स्मार्ट तरीके से करते हैं तो आपकी सक्सेस निश्चित हो जाए। और अगर ये क्लास आपकी क्या होगी, शिक्षक बनने का जो सपना है उस सपने को पूरा करेगी। इसलिए कॉपी पेन लिख के बैठिए ताकि इम्पोर्टेंट पॉइंट के नोट्स बना सकें। आपको मेहनत करना है हर हाल में, सिर्फ सुनना नहीं है, लिखते भी जाना है, उन सबको तैयार भी करना है। क्योंकि अगर आपका सपना है शिक्षक बनने का तो आपको अपने सपने को पूरा करना है। कह दीजिए अपने माँ बाप से, उनके पसीने की एक एक बूंद को मोती सा चमकाऊंगा। आपके हर पसीने के जितना भी आपके माँ बाप ने मेहनत किया, पसीना किया, आपको बी एड बी टी सी करवाया, इतनी पढ़ाई करवाई, उस सब का आपको फल देना है, उन्हें जॉब लेके दिखानी है। इसलिए बहुत ज़्यादा मेहनत करिए। तो आपका फर्स्ट टॉपिक क्या था? परिवार, जिसको हम अध्ययन कर चुके हैं। सेकंड टॉपिक आपका भोजन, स्वास्थ्य व स्वच्छता, जिसको हम बहुत आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं। भोजन क्या होता था, भोजन के पोषक तत्व क्या, स्वास्थ्य क्या है, अनुरक्षण क्या होता है, परिरक्षण क्या होता है, किसी एक खास पोषक तत्व की कमी से कौन सा रोग हो जाएगा, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो थे इसमें हम डिस्कस कर चुके हैं। थर्ड टॉपिक आवास। आवास क्या होता है, आवास को प्रभावित करने वाले कारक क्या होते हैं, मरुस्थलीय स्थानों पर कैसे आवास बनाए जाते हैं, ठंडे स्थानों में कैसे आवास बनाए जाते हैं, कहाँ पे आवास बांस के ऊपर बनाए जाते हैं, आवास की विशेषताएं क्या होती हैं, किन आवासों में पैटर्न लागू होता है, खत्म बंद क्या होती है, जलीय आवास क्या होते हैं, अस्थायी आवास के अंतर्गत कौन कौन से आवास आते हैं, ये सारी चीज़ें हमने इस टॉपिक में डिस्कस किया था। थर्ड टॉपिक था हमारा पेड़ पौधे और जंतु, जिसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था, पादप जगत और जंतु जगत के बारे में। जैसे आर एच विटकर ने जीव जगत को पांच पार्ट में डिवाइड किया था, कौन कौन से? मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, पादप जगत, जंतु जगत, इन सबका हमने अध्ययन किया था। पादप जगत के अंतर्गत कौन कौन आता है, उनके क्या लक्षण होते हैं, जंतु जगत के अंतर्गत कौन कौन आता है, उनके क्या लक्षण होते हैं, क्या विशेषताएं होती हैं, सरीसृप क्या होते हैं, सरीसृप में कितने हार्ट में चैम्बर होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, इन सबको डिस्कस कर चुके हैं।
अगर आपने अभी तक इन चारों टॉपिक की वीडियोज नहीं देखे तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से जाके वीडियो को देख लीजिए। आज जो हम डिस्कस करेंगे, आज हमारा फिफ्थ टॉपिक है हमारा परिवेश। इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमारा परिवेश में क्या क्या आता है सोचिए। हमारा परिवेश, हमारा शब्द हम सबका सम्मिलित रूप से, तो हमारे आसपास जो भी चीज़ें होती हमारे परिवेश के अंतर्गत ही तो आएंगी। चाहे पर्यावरण हो, तो पर्यावरण क्या होता है? परि प्लस आवरण। हमारे चारों ओर का जो आवरण होता है वो हमारा क्या होता है? पर्यावरण। पर्यावरण हमारे परिवेश का एक भाग है, हमारा पूरा परिवेश नहीं है। तो इसी टॉपिक के अंतर्गत हम जो हमारा पर्यावरण है, पूरा पर्यावरण डिस्कस करेंगे। पर्यावरण के घटक कौन से होते हैं, कौन से क्या होती है, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा जो प्रदूषण है वो भी तो हमारे परिवेश का हिस्सा है, तो जितना भी प्रदूषण के अंतर्गत टॉपिक आएगा उसको भी इसमें डिस्कस करेंगे। इसके अलावा क्या डिस्कस करेंगे, जो भी हमारे आसपास की चीज़ें हो रही, हमारे आसपास जो घटनाएं हो रही, बहुत सारी घटनाएं क्या होंगी, किसी साइंटिफिक कारण से हो रही हैं, कोई ना कोई तो विज्ञान की क्रिया यूज हो रही होगी ना। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस करेंगे क्योंकि आपको पता है कि प्राथमिक स्तर में जो हमारा परिवेश जो EVS होता है उसमें हम विज्ञान व सामाजिक अध्ययन दोनों को एकीकृत उपागम के माध्यम से पढ़ाते हैं। इसके अलावा प्रमुख पर्वत, पठार जो हमारे आसपास हैं उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। इसलिए ये टॉपिक आपका काफ़ी लंबा चलेगा, कई सारे सब टॉपिक हैं लेकिन वो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए इस टॉपिक के इम्पोर्टेंट पॉइंट के नोट्स जरूर बना लीजिए। उसके लिए कॉपी पेन लीजिए, हर इम्पोर्टेंट पॉइंट के नोट्स बनाते जाइए क्योंकि ये पॉइंट जो होंगे आपको एग्जाम के टाइम बहुत ही हेल्प करेंगे। तो चलिए हमारा आज का टॉपिक क्या स्टार्ट करते हैं, हमारा परिवेश। पहले मैंने आपको बता दिया इसीलिए कि मैं पढ़ना क्या क्या है, आपको जो भी हम पढ़ाएंगे इमेज लगा के समझाएंगे, आपको बस वीडियो देखना है, हर चीज़ मैं याद करवा दूंगी। इसीलिए मैं क्या करती हूँ, प्रीवियस वीडियो के जो क्वेश्चन होते हैं आपसे बीच बीच में क्वेश्चन पूछती जाती हूँ, जिससे आपने प्रीवियस चीज़ें याद होती जाती। आपको बस क्लास रेगुलर वे पे देखनी है, नोट्स बनाना है, हर एक पॉइंट को तैयार करवाना मेरी जिम्मेदारी है। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो पर्यावरण क्या होता है? पर्यावरण पर्यावरण आपका दो शब्दों से मिलकर बना होता है। कौन कौन से दो शब्द होते हैं? एक शब्द होता है आपका परि, दूसरा क्या होता है? आवरण। तो परि का तात्पर्य क्या होता है? परि का तात्पर्य होता है हमारे चारों ओर। आवरण का तात्पर्य क्या होता है? आवरण का तात्पर्य होता है घेरा। हमारे चारों ओर को जो भी घेरा है वो हमारा क्या है? पर्यावरण। पर्यावरण किसका अंग है? तो हमारे परिवेश का एक अंग है। जैसे आप ये इमेज देख सकते हैं, ये क्या है? हमारी पृथ्वी। हमारे पृथ्वी में जो भी, हमारे आसपास जो भी चीजें, वो हमारा पर्यावरण है। पर्यावरण को भी अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे कुछ हमारा भौतिक पर्यावरण होगा, कुछ आपका सांस्कृतिक पर्यावरण होगा, ऐसे हो सकता है ना, हमारे आसपास जो हमारे कल्चर होता है, हमारी सिविलाइजेशन है, हमारी संस्कृति है, हमारी सभ्यता है, ये भी तो हमारा पर्यावरण है। लेकिन कैसा पर्यावरण है? सांस्कृतिक पर्यावरण है। कुछ हमारा भौतिक पर्यावरण होगा कि हमारे आसपास कैसे पेड़ पौधे पाए जाते हैं, कैसे पठार पाए जा रहे हैं, कैसे पर्वत पाए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें कैसे हो जाएंगी? हमारा भौतिक पर्यावरण। तो हर एक टॉपिक को हम बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। चलिए सबसे पहले हम समझते हैं पर्यावरण के भाग मुख्य रूप से कैसे डिवाइड किया। तो पर्यावरण को हमने मुख्य रूप से चार पार्ट में डिवाइड किया मंडल के फॉर्म में। ये सिर्फ हमने अध्ययन के सुविधा से डिवाइड किया कि मंडल के फॉर्म में क्या होता है। जैसे पर्यावरण को हमने कितने चार पार्ट में डिवाइड किया, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल और जैव मंडल। तो किसके भाग हैं? ये आपके पर्यावरण के ही भाग हैं। तो कई बार एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, स्थल मंडल किसका भाग है, जलमंडल किसका भाग है या वायुमंडल किसका भाग है। तो ये सब किसके आपके पर्यावरण के ही भाग हैं। और पर्यावरण किसका भाग है? पर्यावरण आपके परिवेश का एक भाग है। क्लियर? इतने पॉइंट आपको समझ में आए? कोई भी क्वेरी हो तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। ओके, अब चलिए आगे देखते हैं। आगे जो होता है हमारा वायुमंडल। वायुमंडल को भी हम अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करते हैं। इसके अलावा आपके स्थल मंडल को भी हम अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करके पढ़ेंगे। जल मंडल के अलग भी अलग-अलग भाग होते हैं जिसके अकॉर्डिंग हम पढ़ेंगे। जैसे वायुमंडल को डिवाइड करते हैं क्षोभ मंडल में, समताप मंडल में, मध्य मंडल में और ताप मंडल में। वायुमंडल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्षोभ मंडल में क्या होता है, क्षोभ मंडल की सीमा कितनी होती है, समताप मंडल में क्या होता है, ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसके बाद फिर हम ताप मंडल को भी दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। कौन कौन सा? आयन मंडल और बहिर्मंडल। बाह्यमंडल को बहिर्मंडल के नाम से भी जानते हैं। क्लियर हुआ आपको? ये तो अभी हम बता रहे कि पढ़ना क्या है, अभी इस चीज़ को हम सिस्टमेटिक वे में पढ़ेंगे। पहले तो हमें पर्यावरण पढ़ना है, पर्यावरण के फिर घटक क्या होते हैं। आज हम पर्यावरण के जैविक घटक के बारे में चर्चा करेंगे। इसके बाद हम जब इसके अजैविक घटक पढ़ेंगे तब हम स्थल मंडल पढ़ेंगे, फिर जलमंडल पढ़ेंगे, फिर हम वायुमंडल पढ़ेंगे। ये हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज हम किसके बारे में डिस्कस करते हैं? पर्यावरण के घटक। पर्यावरण के अध्ययन के सुविधा से मुख्य रूप से दो घटक होते हैं। कौन कौन से? जैविक घटक, अजैविक घटक। और जैविक और अजैविक घटक दोनों से मिलकर जो एक वातावरण बनता है वही हमारा क्या होता है? पर्यावरण। हमारे आसपास में जो भी चीजें आप देख लीजिए, या तो कुछ चीजें क्या होंगी जैविक घटक होंगे या कैसे होंगे अजैविक घटक। कुछ चीजें होंगी जिसमें जान होगी, मतलब जो जीवों की तरीके सजीवों की तरह की क्रियाएं कर सकते हैं। कुछ जो सजीव की तरह क्रिया नहीं कर सकते, मतलब क्या होंगे? निर्जीव।
तो अगर पर्यावरण के आपसे घटक पूछेगा तो मुख्य रूप से कितने घटक होते हैं? जैविक घटक, अजैविक घटक। और जैविक और अजैविक घटक दोनों से मिलकर जो निर्मित वातावरण होता है उससे आप क्या बोलते हो? पर्यावरण। तो पर्यावरण की आपको डिफिनीशन समझ में आई? कोई भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आया तुरंत कमेंट कीजिए। पर्यावरण परि प्लस आवरण दो शब्दों से मिलकर बना है। परि का तात्पर्य होता है हमारे चारों ओर, आवरण का तात्पर्य घेरा। हमारे चारों ओर का जो आवरण होता है वही क्या होता है? पर्यावरण होता है। पर्यावरण को अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया गया, जैसे स्थल मंडल है, जल मंडल है, वायुमंडल है। ये सब हमारे क्या पर्यावरण के भाग हैं। इसके बाद हम वायुमंडल को अलग अलग पार्ट में डिवाइड करते हैं, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल। ताप मंडल को आपने दो पार्ट में डिवाइड किया, बहिर्मंडल, आयन मंडल। क्लियर हो गया आपको? इसलिए मैं आपको रिवाइज भी कराती चली जा रही हूँ ताकि हर चीज़ आपको सिस्टमेटिक वे पे याद हो जाए। अब पर्यावरण के दो घटक होते हैं, जैविक घटक, अजैविक घटक। जैविक व अजैविक घटक से मिलकर जो निर्मित वातावरण होता है उसे हम बोलते हैं पर्यावरण। अब फिर जैविक घटक के कुछ पार्ट हो जाएंगे, अजैविक घटक के कुछ पार्ट हो जाएंगे। जैसे जैविक घटक के मुख्य रूप से तीन भाग होते हैं, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ये आपके किसके भाग होते हैं? जैविक घटक के। इन तीनों के अलावा जो भी होता है वो किसका भाग होता है आपका? अजैविक घटक का। क्लियर? आपको इतना पॉइंट समझ में आया? पहले आप इतना समझिए पर्यावरण क्या होता है, समझ में आया? पर्यावरण की परिभाषा जैविक घटक व अजैविक घटक से मिलकर निर्मित वातावरण को हम पर्यावरण कहते हैं। पर्यावरण के घटक मुख्य रूप से दो घटक हैं, जैविक घटक, अजैविक घटक। जैविक घटक के भाग तीन हैं, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। अब अजैविक घटक को हमने भी तीन पार्ट में डिवाइड किया। पहला हमारा भौतिक कारक, दूसरा अकार्बनिक पदार्थ, तीसरा कार्बनिक पदार्थ। क्लियर हो गया? अब अजैविक घटक के अंदर भौतिक कारक में पहला भाग क्या होगा? भौतिक कारक। भौतिक कारक के अंतर्गत क्या है? जो भी हमारे भौतिक कारक हैं, हमारे पर्यावरण में बहुत सारी ऐसी चीजें हमारे आसपास जो कैसे कारक है? भौतिक कारक है। जैसे आपका ताप, ताप कैसा कारक है? भौतिक कारक। आर्द्रता, प्रकाश, वायुमंडलीय दाब, ये सब पर्यावरण के भौतिक कारक हैं। तो आपके एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए इसको याद रखिएगा। अब जैसे जल होता है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या जो भी गैसें होती हैं, पर्यावरण का कैसा भाग है? कार्बनिक पदार्थ। क्यों? इनमें कार्बन नहीं पाया जाता। और कुछ होते हैं आपके कार्बनिक पदार्थ, जैसे प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड या फैट्स, ये सब कैसे हैं? कार्बनिक पदार्थ हैं। किस घटक के अंतर्गत आएंगे? तो अजैविक घटक के अंतर्गत। समझ में आया आपको? इस तरह से इस जो टेबल मैंने आपको दी है, इस टेबल को याद रखिएगा। जैसे ये देख सकते हैं आपको एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे आपसे पूछेगा मिट्टी पर्यावरण के किस कारक के अंतर्गत आती है? अकार्बनिक कारक के अंतर्गत।
अकार्बनिक कारक किस घटक के अंतर्गत आता है? तो अजैविक घटक के अंतर्गत। प्रोटीन कार्बनिक कारक है, कार्बोहाइड्रेट कार्बनिक कारक है, आपके जो वायुमंडलीय दाब है भौतिक कारक है। इसके अलावा उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक कैसे कारक है? जैविक घटक है। क्लियर? इतना पॉइंट आपको समझ में आया? कोई भी चीज़ नहीं समझ में तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और हाँ, नोट्स जरूर बनाते रहिएगा, क्योंकि इस टाइम पे आप जो मेहनत कर रहे हैं आपको लग रहा हो कि बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हैं, लेकिन यही मेहनत आपको आप सपने तक पहुंचाएगी। अपनी कलम से अपनी किस्मत लिखी, आज जो लिख रहे हैं ना, यह पर्यावरण नहीं लिख रहे, अपनी किस्मत लिख रहे हैं। क्योंकि जब आप यूपी टेट का एग्जाम देंगे, बहुत सारे बच्चे जो अभी तैयारी नहीं कर रहे वो वेट कर रहे हैं कि कब फॉर्म निकलेगा, कब वो तैयारी स्टार्ट करेंगे। जब फॉर्म निकलता है तब तो सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी होती है, तैयारी तो पहले की जाती है। आपने जब ट्वेल्थ वगैरह में पढ़ते थे तो क्या आप वेट करते थे कि कब मेरी वो स्कीम आएगी तब मेरा एग्जाम होता, पढ़ाई करेंगे? पढ़ाई तो आप बहुत पहले से कर रहे होते थे ना, तब तो आप सिर्फ प्रैक्टिस करते थे, अनसॉल्व पेपर सॉल्व करते थे। वही अभी करना है, वही तरीका आपको फॉलो करना है, बहुत ही स्मार्ट तरीके से। तो हमारा एक सिलेबस डिसाइड होता था। कंपटीशन में बच्चे क्यों इतना कम सफल हो पाते हैं? क्योंकि क्या होता है, हम अपने पढ़ने का तरीका बहुत गलत यूज करते हैं। आज जैसे आपने इस टॉपिक को पढ़ा, अब आपको क्या करना है, इसी टॉपिक के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं तुरंत उन क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए, तुरंत इसी टॉपिक को तैयार कर लीजिए। लेकिन अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, मैं ऑफलाइन में बहुत सारे बच्चों को देखती हूँ, अभी जाके आज इस टॉपिक का वीडियो आपने देख लिया, लेकिन आप पाँच छः दिन आप इस टॉपिक को उठाएंगे ही नहीं, किसी भी हाल में आप नहीं उठाएंगे। पाँच छः दिन में क्या होता है, अब इस टॉपिक को पूरा भूल जाते हैं, फिर आप उस इसी टॉपिक को दोबारा याद करने बैठते हैं। अगर आप अभी जाके इसी टॉपिक को दोबारा पढ़ लीजिएगा, एक बार और वीडियो देख लीजिए, इसके जितने भी क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व कर लीजिए, तब आप दो दिन बाद फिर इस टॉपिक को रिवाइज कर लीजिए। देखिएगा आपके सारे टॉपिक बहुत ही आसानी से और अच्छे से तैयार हो जाएंगे। लेकिन हम ये तो करते नहीं हैं, क्योंकि हम पढ़ने का क्या करते हैं, गलत तरीका यूज करते हैं। तो पहले अपने पढ़ने का तरीका अच्छा करना है, क्योंकि मेहनत से ज़्यादा में अच्छी तरीके से मेहनत, स्मार्ट तरीके से मेहनत करना होता है। स्मार्ट तरीके की मेहनत से आप सक्सेस जल्दी होंगे। ये सारी जो बातें बता रही हूँ ना, आपको पता है कि लग रहा हो कि मैम टाइम वेस्ट कर रही, ये सारी चीज़ें आपके माइंड में अगर सेट हो गई, उस तरीके से आप पढ़ने लगे तो देखिएगा आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि मैं बहुत सारे बच्चों को ऑफलाइन देखती हूँ, कॉलेज भी देखती हूँ, और बहुत सारे ऑनलाइन बच्चों के मैसेज आते हैं कि मैम पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, एग्जाम टाइम में बहुत डर लग रहा है। क्यों? क्योंकि हम पहले पढ़ाई को सिस्टमेटिक वे से नहीं करते, पढ़ते ज़रूर हैं लेकिन एक सही अप्रोच से नहीं पढ़ते। ओके, तो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, नोट्स बनाते चलिए। तभी मैं आपसे बार बार कहती हूँ क्लास को देखिए और साथ साथ पे नोट्स बनाते चलिए।
चलिए, ये आपको समझ में आ गया? क्या क्या आपको समझ में आया? पर्यावरण क्या होता है, पर्यावरण की डेफिनेशन, पर्यावरण के घटक, जैविक घटक, अजैविक घटक, जैविक घटक के भाग, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, अजैविक घटक के भाग, भौतिक कारक, कार्बनिक कारक, अकार्बनिक कारक। इसलिए जैसे मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ ना, पर्यावरण, आपके माइंड में तुरंत तो डेफिनेशन आनी चाहिए। इसलिए मैं बार बार करती हूँ, क्योंकि हमेशा मैं लंबे वीडियो बना रही हूँ, हर चीज़ ताकि आपको समझ में आए, एक एक पॉइंट क्लियर हो। मेरा एम क्या है? आपका सिलेक्शन। हाँ, इसीलिए मैंने कोई भी पेड क्लासेस नहीं रखी, क्योंकि हर बच्चा जो अपनी फ़ी को नहीं भर पा रहा है, आपको पता है लॉकडाउन के कारण बहुत सारी दिक्कत आई है, बहुत सारे लोगों की जॉब छूट गई है। आपके पास से मौका है, अच्छे से फ्री में मैं सारी क्लासेस दे रही हूँ, कोई पेड क्लास नहीं रखी, बस आपको पढ़ाई करनी, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करनी है। चलिए अब आगे हम डिस्कस करते हैं पारिस्थितिकी। पर्यावरण समझ चुके? पारिस्थितिकी के पिता अर्नेस्ट हैकल को कहा जाता है। अर्नेस्ट हैकल को पारिस्थितिकी का पिता कहा जाता है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब पारिस्थितिकी, अगर पारिस्थितिकी को आप सरल शब्दों में तोड़ें, स्थिति की, स्थिति के तात्पर्य क्या होता है? जहाँ पे रहना है, कोई स्थान जहाँ पे वास करता है उसका क्या हो जाता है? आवास। आवास टॉपिक में हमने सब डिस्कस किया था ना कि आवास क्या होता है, आवास को प्रभावित करने वाले कारक क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हमने आवास के टॉपिक में डिस्कस किया था ना, किस आधार पे हम किसी भी आवास का वर्गीकरण करते हैं, ये तो आपको पता ही है। तो किसी भी जीव जंतु का उसका वास स्थान कैसा है, जिस स्थान पर रहता है उसके आधार पर अगर आप अध्ययन करते हैं तो अध्ययन किसमें करेंगे? पारिस्थितिकी के अंतर्गत। किसी भी जीव जंतु का उसके वास स्थान के आधार पर अध्ययन किया जाता है पारिस्थितिकी के अंतर्गत। क्लियर हो गया? और पारिस्थितिकी के पिता किसको बोलते हैं? अर्नेस्ट हैकल को। अर्नेस्ट हैकल को पारिस्थितिकी का पिता कहा जाता है। इसी के बाद होता है पारिस्थितिकी तंत्र। पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र दोनों में डिफरेंस है। पारिस्थितिकी का पिता किसको बोलते हैं? अर्नेस्ट हैकल को। राइट आंसर। आप बताइए पारिस्थितिकी तंत्र का पिता, जल्दी से कमेंट कीजिए। इकोसिस्टम का फादर किसको बोलते हैं? बिल्कुल सही आप लोग आंसर दे रहे हैं, एजी टांसले। एजी टांसले को पारिस्थितिकी तंत्र का पिता कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? एजी टांसले। दोनों में कंफ्यूजन मत रखिएगा, अर्नेस्ट हैकल और एजी टांसले में। पारिस्थितिकी में क्या करते हैं? वास स्थान के आधार पर अगर जीव जंतुओं का अध्ययन करते हैं तो पारिस्थितिकी होता है। अगर हम जैविक घटक अजैविक घटक के मध्य अंतर संबंध का अध्ययन करेंगे तो हम किसमें करेंगे? इकोसिस्टम के अंतर्गत। सिस्टम, सिस्टम क्या होता है? एक व्यवस्थित तरीका। जैसे आप किसी भी काम को करते हैं तो उसका कहीं ना कहीं कहते हैं ना सिस्टम से काम करिए। सिस्टम सिस्टमेटिक वे से पढ़ाई करिए, ऐसा क्यों बोला जाता है? कुछ और बोल देते हैं। सिस्टम, सिस्टम का तात्पर्य एक सुव्यवस्थित तरीका। कोई भी काम अच्छे से अगर आपको करना है तो उसको एक सुव्यवस्थित तरीके से करना पड़ेगा, तो वही तो होता है। तो जैसे आपका पर्यावरण है, पर्यावरण क्या होता है? जैविक घटक और अजैविक घटक को मिलाकर जो निर्मित वातावरण होता है वही तो क्या होता है आपका पर्यावरण। तो जैविक घटक अजैविक घटक में कुछ तो संबंध होगा ना। अब अपने घर का एक छोटा सा एग्जाम्पल देखिए, आपका रूम, जिस रूम में आप बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं, तो इस रूम में आपके बहुत सारी चीज़ें कैसी होंगी? जैविक घटक की होंगी, और बहुत सारी चीज़ें कैसी होंगी? अजैविक घटक की। लेकिन दोनों में क्या एक संबंध होगा, वही संबंध का अगर आपको अध्ययन करना है तो किसमें करेंगे? इकोसिस्टम में। अब अगर आप सोचो कि नहीं मैम, मैं तो अपने रूम में सिर्फ जैविक घटक की चीज़ें रखूँगा या मैं तो सिर्फ अजैविक घटक की चीज़ें रखूँगा, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? आप बोलेंगे नहीं मैम, ऐसा कैसे हो सकता है। अगर आपने सोच लिया कि मैं तो सिर्फ अजैविक घटक रखूँगा, तो आप स्वयं तो जैविक घटक है, तो रूम आपसे बोलेगा चलो जल्दी से बाहर निकल जाओ, तो रूम तो खुद को आपको ही बाहर निकाल देगा। आप बोलेंगे मैम ये तो बड़ा गड़बड़ है। तो आप बोलेंगे मैम ऐसा करते हैं हम सिर्फ जैविक घटक की चीज़ें रखेंगे। सोचिए तो क्या सिर्फ जैविक घटक की चीज़ों से आपका काम चल पाएगा? भैया आपकी स्टडी टेबल वो तो पहले ही बाहर निकल जाएगी, आपका मोबाइल फ़ोन, आपका लैपटॉप वो भी बोलेगा मैं तो बाहर जा रहा हूँ। तो इसलिए हमें क्या होता है, दोनों चीज़ों में एक बैलेंस बना के रखना पड़ता है। जैविक घटक व अजैविक घटक दोनों के मध्य में एक अंतर संबंध का अध्ययन जो करते हैं, किसमें करते हैं? इकोसिस्टम। क्लियर हो गया? मैं आपको छोटे-छोटे एग्जाम्पल दे रही हूँ ताकि आपके माइंड में याद हो जाए कि भैया कोई भी काम करना है मैं कैसा करना है, सिस्टम से करना है। ठीक, अब सिस्टम से काम करना होगा तो हमें एक दूसरे से रिलेशन अच्छे बना के रखने होंगे। अगर हमें कोई भी चीज़ अच्छे से काम करना है तो हम जैसे हमारे कॉलेज में फंक्शन होते हैं तो जूनियर सीनियरिटी अगर ज़्यादा दिखाओगे ना तो काम हो नहीं पाएगा। तो हम क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छे संबंध बना लेते हैं। तो उसी संबंध उसी प्रकार क्या होता है हमारे पर्यावरण में जैविक घटक व अजैविक घटक दोनों के अंतर संबंध का एक अच्छा संबंध होता है, उसका अध्ययन करना हम किसके अंतर्गत करते हैं, इकोसिस्टम। और father of ecosystem A G Tansley. Clear हो गया आपको? पर्यावरण समझ में आया, पारिस्थितिकी समझ में आया, पारिस्थितिकी तंत्र समझ में आ गया। क्लियर ये पॉइंट हो गए। अब चलिए हम पढ़ लेते हैं कि हमारे जो मुख्य दो घटक होते हैं कौन कौन से, जैविक घटक और अजैविक घटक। तो आज हम जिसका अध्ययन करेंगे, किसका अध्ययन करेंगे, जैविक घटक के बारे में। जैविक घटक के कितने भाग होते हैं? तीन। कौन कौन सा? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। ये किसके भाग होते हैं? आपके जैविक घटक के। तो आपके एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेता है। आप एग्जाम में सिर्फ ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, क्वेश्चन कैसा पूछेगा आपसे, उत्पादक के अंतर्गत कोई नाम दे देगा, जो भी प्रोडक्ट होते हैं, जो भी आपके उत्पादक होते हैं, जैसे शैवाल। शैवाल क्या होता है, जल्दी से कमेंट कीजिए।
शैवाल क्या होता है? जल्दी से कमेंट कीजिए आप लोग। बिल्कुल गलत, शैवाल आपका उत्पादक होता है। हाँ, कई बच्चों के आंसर सही आ रहे हैं। बेटा शैवाल उत्पादक होता है। शैवाल ही एकमात्र ऐसा जीव है जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर पाता है। वैसे जितने भी प्लांट्स होते हैं वो तो उत्पादक होते हैं, लेकिन जीवों की बात करेगा तो शैवाल, शैवाल भी क्या उत्पादक है, वो अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर पाता है। वो कैसे? स्वपोषी। याद रखिएगा इस पॉइंट को। तो आपसे क्वेश्चन में एग्जाम पूछ सकता है कि शैवाल कैसा घटक है, ये शैवाल किसके अंतर्गत आएगा? तो शैवाल क्या है? उत्पादक है। अब उत्पादक ऑप्शन में डाल देगी, ऑप्शन दे देगा जैविक घटक, तो शैवाल कैसा घटक हो जाएगा? जैविक घटक। याद रखिएगा, इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, इसलिए मैं आपको हर एक पॉइंट आसानी से समझा रही हूँ। नोट कर लीजिए, पहले इस पॉइंट को नोट कर लीजिए। जिस जिसने गलत आंसर कमेंट किया है वो तो बिल्कुल याद कर ले। शैवाल कैसा है? शैवाल आपका उत्पादक है और किसके अंतर्गत आएगा? जैविक घटक के अंतर्गत। क्लियर? तो आपके एग्जाम में इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो भी आपके उत्पादक होंगे उनका ऑप्शन दे देगा। जैसे एक बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था test tube baby, test tube baby कैसा घटक है? जल्दी से कमेंट कीजिए आप लोग, जल्दी से। टेस्ट ट्यूब बेबी कैसा घटक है? टेस्ट ट्यूब बेबी जैविक घटक है। बिल्कुल सही। कुछ बच्चों के आंसर अभी गलत आ रहे हैं, लेकिन कुछ बच्चों के आंसर बिल्कुल सही हैं। टेस्ट ट्यूब बेबी आपका एक जैविक घटक है। बेटा टेस्ट ट्यूब बेबी में जो क्या होता है, जो भ्रूण होता है उसका निषेचन कराते हैं टेस्ट ट्यूब पे, लेकिन उसके बाद बनता तो उससे क्या होता है, एक बेबी होता है। बेबी कैसा होता है? ह्यूमन चाइल्ड कैसा होता है? जैविक घटक होता है। जो बच्चे अजैविक घटक लगा रहे हो बेटा आपने क्या कॉन्सेप्ट लगाया? गलत कॉन्सेप्ट है। टेस्ट ट्यूब बेबी का जो निषेचन होता है वो बेटा कराया जाता है आपके लैब में, लेकिन उसके बाद उसको मदर के वूम में तो किया जाता है ना, माँ के गर्भ में उसको प्रतिस्थापित करते हैं ना। तो टेस्ट ट्यूब बेबी कैसा घटक है? जैविक घटक है, याद रखिएगा, ठीक है। कई बार इस तरह से क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करते हैं। ये जो मैंने आपको टेस्ट ट्यूब बेबी वाला क्वेश्चन दिया ना, एक बार आईएएस के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए इसको याद रखिएगा। टेस्ट ट्यूब बेबी का क्वेश्चन और शैवाल, इन दोनों को याद रखिएगा। तो उत्पादक, उत्पादक किससे बोलते हैं? जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर लें। आप लोग करोगे मैम हम तो अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं, हम तो रोज अपना खाना बना रहे हैं। बेटा आप खाना को क्या कर रहे हो? कुक कर रहे हो, पका रहे हो, खाना बना नहीं रहे हो। क्यों? आप गेहूं बना लेते हो क्या? गेहूं तो आप प्लांट से लेते हो ना, सब्जियां प्लांट से लेते हो, दालें प्लांट से लेते हो। तो हम भोजन को क्या करते हैं? सिर्फ मॉडिफाई करते हैं, भोजन को बनाते नहीं हैं। जैसे हमारे प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स क्या करते हैं? अपने भोजन का निर्माण खुद कर लेते हैं। हमसे नहीं कहते कि आप हमें ये दो आके वो दो आके, वो खुद अपने भोजन का निर्माण कर लेते हैं।
तो वो कैसे होते हैं? उत्पादक। जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर ले वो क्या होता है? उत्पादक। अब जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं कर लेगा तो मतलब क्या कर रहा है? अपना पोषण स्वयं कर ले। और जो अपना पोषण स्वयं कर लेता है उससे हम क्या बोलेंगे? स्वपोषी। तो हमारे उत्पादक क्या होते हैं? स्वपोषी होते हैं। क्लियर हो गया आपको ये पॉइंट? समझ में आया? हर चीज जो भी ना समझ में आए तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अब उपभोक्ता, उपभोक्ता आपके तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। उपभोक्ता कहते हैं किसको है? जो भोजन के लिए उत्पादक पर डिपेंड होता है उसे हम क्या बोलते हैं? उपभोक्ता। जैसे ह्यूमन, ह्यूमन अपने, हम अपने भोजन के लिए किस पर डिपेंड होते हैं? प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं ना। प्लांट्स से तो हमें अनाज देते हैं, सब्जियां देते हैं, दाल देते हैं, तभी तो अपने भोजन का निर्माण करते हैं। तो हम क्या हो गए? उपभोक्ता हो गए। अपघटक क्या होते हैं? अपघटक के अंतर्गत वे सूक्ष्म जीव आते हैं जो क्या करते हैं? अपघटन करते हैं बहुत सारी चीज़ों का। जैसे आपके बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं, प्रोटोजोआ होते हैं, जितने भी सूक्ष्म जीव होते हैं जो अपघटन की क्रिया करते हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? अपघटक के अंतर्गत। अपघटक आपके मुख्यतः कैसे होते हैं? या तो परपोषी होते हैं या मृतोपजीवी होते हैं, याद रखिएगा। अब इस पॉइंट को समझ लीजिए इस इमेज के थ्रू। जैसे क्या होता है, सूर्य, सूर्य के माध्यम से क्या होता है, समस्त पेड़ पौधे अपने भोजन का निर्माण करते हैं। किस प्रक्रिया के द्वारा? प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा। तो जो भी पेड़ पौधे अपने भोजन का निर्माण करते हैं वो क्या होते हैं? उत्पादक होते हैं। फिर उन उत्पादक से क्या होता है, उपभोक्ता भोजन लेते हैं। जो डायरेक्ट उत्पादक से भोजन लेते हैं उन्हें आप क्या बोलते हो? प्राथमिक उपभोक्ता बोलते हो। क्या बोलते हो? प्राथमिक उपभोक्ता। जो आपके प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं वो आपके शाकाहारी होते हैं। और कुछ ऐसे उपभोक्ता होते हैं जो प्राथमिक उपभोक्ता से भोजन लेते हैं, जैसे आपके छिपकली, सांप, सियार, न्यूला, तो ये कैसे होते हैं? मांसाहारी। और कुछ आपके तृतीयक उपभोक्ता होते हैं जो क्या करते हैं, द्वितीयक से भी लेते हैं और कई बार प्राथमिक से भी लेते हैं। इन्हें हम सर्वाहारी भी कहते हैं या सर्वोच्च मांसाहारी, क्योंकि कई बार क्या होता है, हम प्राथमिक से भी लेते हैं, जैसे ह्यूमन है तो हम क्या करते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता से भी भोजन लेते हैं और कई बार द्वितीयक उपभोक्ता से भी लेते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, दोनों से लेते हैं। और अपघटक में क्या होता है, आपके कवक, जीवाणु, इसके अलावा ये सारे जीवाणु होते हैं, विषाणु होते हैं, कवक होते हैं, ये सब आपके अपघटक के अंतर्गत आएंगे। अब इतना आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया। जो भी आपको समझ में नहीं आए हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। आज आपने क्या क्या पढ़ा, पर्यावरण क्या होता है, पर्यावरण की डेफिनेशन, पर्यावरण के घटक, जैविक घटक के कितने भाग होते हैं, अजैविक घटक के कितने भाग होते हैं, इस, इसके अलावा आपके जो स्थल मंडल के भाग क्या होता है, जल मंडल का क्या भाग होंगे, वायुमंडल के क्या भाग होंगे, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट की वीडियो में डिस्कस करेंगे।
जो भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आया हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। रेगुलर वे पे नोट्स बनाइए। अगर आपको ये नोट्स PDF फॉर्म में चाहिए टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दूसरे फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। Okay friend, thank you for the watching my video.